बैम्बू प्लांट घर में लाता है सौभाग्य, जानिए इसके दिलचस्प लाभ। हम अक्सर घर की साज सज्जा के लिए हम घर में कई तरह के पेड़ पौधे रख लेते हैं। vastu shastra के अनुसार कुछ पौधों को घर में रखना अशुभ माना जाता है, तो वहीं कुछ पौधे नकारात्मक प्रभाव भी दे सकते हैं। बांस यानी बैम्बू का प्लांट कई ठठलों से बना होता है और ये सभी ठट्ठल आपस में बंधे होते हैं, जिन्हें घर में रखना शुभ माना जाता है। माना जाता है बांस का पौधा पांच तत्वों पृथ्वी, अग्नि, वायु, जल और लकड़ी का प्रतिनिधित्व करता है। इसे घर में लगाने से कई प्रकार की समस्याएं दूर होती हैं, साथ ही धन प्राप्ति के नए रास्ते भी खुलते हैं। बांस का पौधा बेडरूम में लगाने से दाम्पत्य जीवन में मधुरता बनी रहती है। वहीं वास्तु के अनुसार बांस के पौधे का एक लाभ ये भी है कि ये पौधा धन और सौभाग्य को आकर्षित करता है। सौभाग्य के लिए बांस को आठ या नौ डंठल के समूह में लगाना चाहिए। कहा जाता है कि बांस का पौधा लगाने से बीमारियां दूर होती हैं और व्यक्ति का शरीर स्वस्थ रहता है। वहीं vastu shastra के अनुसार अगर आप घर या ऑफिस में बांस का पौधा लगाना चाहते हैं तो इसके लिए सबसे अच्छी दिशा पूरब है। यदि आप इस दिशा में बांस का पौधा लगाते हैं तो घर में सुख शांति बनी रहती है और साथ ही आर्थिक स्थिति में भी सुधार होता है। वहीं बांस के पौधे को कभी भी खिड़की के पास नहीं रखना चाहिए, क्योंकि धूप में ये पौधा खराब हो सकता है, जिसका असर आपको अपनी आर्थिक स्थिति में भी पड़ सकती है। वास्तु के अनुसार बांस के पौधे का दो से तीन फीट की ऊंचाई तक बढ़ना शुभ होता है।